हेलो फ्रेंड, मैं सुधा सिंह, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं ये दो पुरानी अपनी कुर्ती निकाली हूँ, दोनों को आपको ओपन करके दिखा रही हूँ। देखने में मतलब अभी कैसा है। ये कुर्ती बहुत ज़्यादा नहीं पहने हैं, लेकिन हाँ फिर भी पहनी हूँ इसको। कलर इसका ऐसा है ना कि देखने में नया की तरह ही लगता है। तो इसका मैं ये ये दिया था अलग से, तो मैं इसको लगाई थी, लेकिन ये पहनने पे काफ़ी दिक्कत होता है, तो इसको मैं निकाल दी, दोनों निकाल दी हूँ। और मैं स्लीवलेस वाला पहनती नहीं हूँ, तो फिर इसका सोच रही हूँ कि कुछ new look दे दूँ ताकि कोई और पहन ले। और एक ये कुर्ती लिए हैं, इसकी साइज़ छोटी हो गई है मेरे में, तो ये भी दिक्कत होता है। इसको भी मैं बहुत पहनी हूँ, लेकिन अभी इसका भी कपड़ा सही है, तो मैं सोची इसका भी कुछ चेंज करके बना दूँ, जिससे ये भी मतलब फिर से यूज़ में आ जाए। ये मैं 11 से 12 साल की लड़की के लिए dress बना रही हूँ, तो साइज़ वो आपके ऊपर है, आप किसके लिए बना रहे हैं तो उसके हिसाब से साइज़ लीजिए। तो आज की video बहुत ही पसंद आएगी आपको। तो video अगर पसंद आएगी तो like, चैनल पे पहली बार आए हो तो subscribe और साथ में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि कोई भी video डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल जाए। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। और video अगर अच्छा लगे तो share किया करिए।
सबसे पहले ये ऑरेंज वाला लिए हैं, तो इसमें साइड से पहले तो इसका जो बाजू वाला कपड़ा था वो निकाल लिए हैं, तो साइड से थोड़ा थोड़ा सिलाई कर लेंगे और इसकी ब्लाउज़ को निकालेंगे नहीं, इसी में बस आ, मतलब इसका नीचे से बस घेरा काट के और ब्लाउज़ बना, मतलब ब्लाउज़ उसी में रहने देंगे, बस घेरा इसका छोटा कर देंगे, टॉप बना लेंगे इसका। तो अभी साइज जितना आप मतलब जिस लंबाई के हिसाब से लेना है, तो इस तरह से अभी देखिए कपड़ा बराबर करके और रख लिए हैं। और पूरी मतलब मुझे चाहिए जो पूरी टॉप की लेंथ है ना, पूरी 28 से 29 इंच के लगभग में चाहिए, तो उसके हिसाब से कपड़ा मैं 32 इंच ली हूँ, क्योंकि बीच में जो ये ब्लाउज़ और स्कर्ट के बीच में है ना, यहाँ भी कपड़ा बहुत रेडीमेड कपड़ा रहता है ना, तो बहुत कम सिलाई रहता है, तो यहाँ भी थोड़ा सा कपड़ा पकड़ के सिलाई चला दूँगी और नीचे से भी सिलाई में जो कपड़ा जाएगा, तो इसलिए कपड़ा थोड़ा बढ़ा के ले लूँगी। और उसके बाद इस तरह से, तो जिधर खुला पार्ट रहता है ना, इधर सिलाई वाले तरफ थोड़ा सा कम और उधर गोला की तरफ इस तरह से निशान बना लिए हैं। और इस तरह से अभी कट करके तो ये कट के तैयार हो गया है। अब इसमें जो नीचे के साइड में जो कपड़ा काटे हैं ना, तो इसमें इस तरह से ये लेस लगा हुआ था, तो इसको खोल के निकाल लेंगे और वो नीचे के तरफ लगा लेंगे। इससे अच्छा भी लगेगा देखने में भी, और ये लेस जो है वो बेकार भी नहीं जाएगा। तो इसको खोल के निकाल लिए हैं।
और ये यहाँ पे जो बीच में खुला पार्ट था ना तो यहाँ पे ये कपड़ा लगा हुआ था तो मतलब कपड़ा खिसक गया था तो इसमें इस, ये ऑरेंज वाला जो कपड़ा कट करे हैं तो इसका एक पट्टी लगा लेंगे। तो ये यहाँ का भी मतलब मजबूत हो गया और आगे से गोल्डन वाला जो कपड़ा है वही है, बस पीछे से लगा लिए हैं। इस तरह से इसको लगाने के बाद अब ये ब्लाउज़ वाला थोड़ा थोड़ा और पकड़ के सिलाई चला लेंगे। बहुत थोड़ा सा रेडीमेड कपड़े में यही रहता है ना, एक तो कपड़ा एक्स्ट्रा दिए भी नहीं रहते हैं और सिलाई बहुत थोड़ा सा पकड़ के चला रहता है उसमें। तो अभी ब्लाउज़ वाला चला ली हूँ। अब जितना मुझे ब्लाउज़ की फ़िटिंग करनी है उसके नाप से कपड़ा चला ली और उसके बाद इस तरह से इसके ये बॉर्डर को लगा के पूरे स्कर्ट के राउंड में लगा के और फिर एक बार उल्टा पट्टी में भी चला लेंगे ताकि ये दोनों मतलब बैठ जाए अच्छे से। तो एक साइड से भी देखिए चला लिए हैं तो ये दूसरे साइड से मतलब सीधा के तरफ से चला लिए। तो बस इसमें बहुत ज़्यादा नहीं करना पड़ा और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है सब कट करके निकाल लेंगे। कुर्ती देखिए, कुर्ती से लंबाई इसकी पूरी सिलने के बाद 28 इंच तैयार हुआ है। और ये ब्लाउज़ वाला भी मुझे छोटे के साइज़ का जब बना रहे हैं ना तो छोटा भी नहीं करना पड़ा, थोड़ा सा उसमें सिलाई चला दिए तो, और बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हो गया है। और इसमें ये पीछे से लगा था तो उसको भी इसी तरह से लगे रहने दिए ताकि अगर लूज़ होगा ना तो ये बांध के फिट कर लेंगी। या अब ये दूसरे वाले का ये साइड में मैं कपड़ा लगाई थी तो इसको सब कट करके निकाल लेंगे और इसका भी ब्लाउज की तरह कट करके नाप इस वाली जो ऑरेंज वाली टॉप बनाए हैं उसके ब्लाउज के हिसाब से इसमें नाप करके कट कर लेंगे। तो ये चौदह इंच है, तो चौदह इंच के हिस मतलब तेरह इंच है पूरा, तो चौदह इंच कपड़ा ले लेंगे ताकि सिलाई में थोड़ा सा जाएगा। तो चौदह इंच पे इस तरह से निशान लगा के और इसको बनाएंगे Nayra कट टॉप बनाएंगे। तो आजकल बहुत ट्रेंड में है और मतलब इसमें बहुत बढ़िया से इसकी जो पूरी कुर्ती की जो लेंथ थी ना अच्छी खासी लंबी है, तो इसमें अच्छे से बन जाएगा। तो ये कट कर लिए और इसके बाजू में कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करेंगे, इसी तरह से छोड़ देंगे। तो ये देखिए पूरा कटने के बाद इतना नीचे से मिला है, तो इसमें इस तरह से करके और ये कपड़ा को मतलब दूसरे साइड में से करके और इधर से इस तरह से मोड़ के बना लेंगे। तभी ये साइड से जितना भी सिलाई करना होगा एक्स्ट्रा कपड़ा मतलब जो होगा सिलाई चला लेंगे। और ये जिस तरह से नीचे लगा था ना बॉर्डर, तो ये इसका प्लाजो था, तो उसका कपड़ा है मेरे पास, तो मैं इसमें तीन तरफ से, एक तरफ से तो ब्लाउज़ में इसकी सिलाई जाएगी, तो तीन तरफ से इस तरह से इसका ये जिस जिस तरह से नीचे लगा था उसी तरह से मैं तीन तरफ से लगा लूँगी। देखने में भी लुक अच्छा हो जाएगा। और कपड़ा था मेरे पास सेम उसी कलर का, तो मैं सोची चलो लगा के थोड़ा सा और अच्छा लुक दे दूँ इसका। तो एक तरफ से इस तरह से पहले उल्टा साइड से सिलाई करके और फिर सीधा साइड से इस तरह से जितनी चौड़ी पट्टी उसमें लगी थी उतनी ही चौड़ी पट्टी दोनों में तीन तरफ से लगा लेंगे। तो ये अभी हो गया। और अभी ब्लाउज़ का साइड का नहीं सिले हैं, अभी इस तरह से मतलब साइड से सिलने के बाद ब्लाउज़ को सीधा रखेंगे और फिर कपड़े को ये जो कपड़ा ऊपर से स्कर्ट टाइप के लगाना है इसको उल्टा रखेंगे और इस तरह से प्लेट लगा के पिन लगा लेंगे ताकि सेट हो जाएगा। इतने ही दूर में कितने प्लेट लगेंगे वो भी सेट हो जाएगा। तो देखिए अभी ब्लाउज़ सीधा है और ये ऊपर से कपड़ा उल्टा साइड में है और इस तरह से करके पिन लगा लिए हैं। और दोनों कपड़ा को नीचे की तरफ जब दोनों कपड़ा का जोड़ है ना, वो पट्टी एक दूसरे पे चढ़ा के पिन लगाए हैं और अब उसको सिलाई चला लेंगे। तो ये भी सिल मतलब इसका भी टॉप बनाना बहुत ही आसान था और बन के बहुत ही खूबसूरत तैयार हुआ। तो बहुत ही अच्छा लगा कि मैं इसको कुर्ती के रूप में भी जब पहनती थी तो बहुत पसंद आता। इसका कपड़ा बहुत अच्छा था और अब ये जब Nayra का टॉप बन गया तब भी, भी बहुत अच्छा, देखिए कितना बढ़िया इसका लुक आया है। और ये इसमें प्लाजो वाला कपड़ा लगा देने से और ही बढ़िया लग रहा है इस तरह से। और साइड में देखिए दोनों पट्टी एक दूसरे पे चढ़ाए हैं तो इससे भी और बढ़िया लुक लग रहा है। आप लोग बताइएगा आप लोगों को कैसा लगा, मुझे तो बहुत ही पसंद आया। तो अगर आज की मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल जाए। और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।